Hey guys, welcome back to our channel, आज हम फिर से एक new RDP के साथ आए हैं, ये RDP आप जरूर create कीजिएगा, क्योंकि आपको knowledge मिलती है, आप अगर create नहीं करेंगे, तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे, इसलिए ये जो मैं RDP आपको provide कराता हूँ, एक बार इनको create करके देखिएगा जरूर, और किते रहे, इससे आपकी knowledge ही बढ़ेगी, तो चलिए सबसे पहले हम अपनी किरॉम पर आ चुके हैं, और ये जो मैं link है, ये सब मैं अपनी telegram channel पर दे दूँगा आपको, तो मैंने description में link दिया हुआ है telegram channel का, तो बहां से आप मुझको follow कर सकते हैं, और बहां से ये सब ले स करते हैं, तो simple first link को हमने copy किया, और अभी हम अपने browser पर आते हैं, यहां पर paste करते हैं, simple, और चलिए अभी देखिए, ये हमारा जो RDP का cell है, start हो चुका है, तो यहां पर हम check कर देंगे, and start कर देंगे, ठीक है, तो थोडा सा हमको wait करना होगा, तो wait कर लेते हैं, ओके, fine, ये देखिए, ये हमारे नीचे जो ये cell आ रहा है, अभी यहां पर हमें, जो दूसरी बारी link है, हमें उसको यहां पर paste करना है, so, हम चलिए उस link को भी copy करते हैं, जो हमारी ये second वाली link है, इसी को हमको select करना है, and इसको copy करके, वहां पर paste करना है, ठीक है, देखते जाए, ये one by one, step by step, आप देखिए, सीखिए, अभी ये हमने करने के बार enter किया, तो अभी देखिए, ng rock की, हमको id create करना होगा, सबसे पहले, अगर आपकी ng rock की id create है, तो ठीक है, अगर नहीं है, तो यहां पर आप देख सकते हैं, ng rock की id मैं create कर रहा हूँ, यहां पर simple आपको temp mail का यूज करना है, और password अपना create कर लेना है, यहां पर, ठीक है न, और एक नाम दे देना है, जैसे कि मैंने दिया हुआ है, king idp, यहां से हम capture कर लेंगे, and फिर sign up कर लेंगे, ठीक है न, and skip कर देंगे, यहां से got it करेंगे, अभी यहां पर हम developing कर देंगे, and first option को ही चुनेंगे, and continue कर देंगे, अभी यहां पर हमें verify कराना है, ठीक है न, तो यहीं पर देखिए, temp mail पर हमें mail आया है, email दिया हुआ है, simple, यहां पर हम इस link पर क्लिक कर देंगे, and हमारी ng rock id verified हो जाएगी, ठीक है, अभी हमें यह token है, तो इस token को हमको copy करना है, ठीक है न, and उस cell में जाके paste कर देना है, जहां पर यह मांग रहा है, ठीक है न, यहां पर हम paste कर देंगे, चले, paste करते हैं, okay, and enter कर देंगे, अब यह हमारी rdp create नहीं हुई है, अभी हमें क्या करना है, यहां पर एक country लेना है, यह country दिख रही है, इन में से कोई एक लेना है, तो चलिए हम यहां पर us ले लेते हैं, and enter कर देते हैं, यह हमारी rdp create होना start हो चुकी है, थोड़े ही time में यह हमें rdp provide करा देगा, इसका use कैसी करना है, अभी यह देखिएगा, यह भी कुछ अलग ही तरीके से है, साइध ही है आपने अभी तक नहीं देखी होगी, यह rdp ऐसे create करते होए, ठीक है न, अभी यहां पर देखिए हमारे सामने सारी information आ चुकी है, ip address भी है, rdp का user और password भी है, सब कुछ है, तो अभी हमें करना क्या है, सबसे पहले google chrome पर आना है, no machine type करना है, सबसे पहले first option पर ही है remote desktop, ठीक है न, everybody, no machine का है, तो उस पर click करके, हमको यहां से इसको download कर लेना है, चलिए download करते हैं, and उसके बाद इसको हम install कर लेंगे, so यहां पर हम install करते हैं, next and accept, next, next, करते हुए अभी यह process होगी थोड़ी सी होते है, देखे, हो गई न, so अभी यहां में यहां पर चलिए yes करना है, उसके बाद अब देखे, यह automatic खुल जाती है, अभी हम करेंगे don't की यह दोबारा हमारे सामने ना आए, ठीक है न, so अभी यहां पर हमें add पर click करना है, and यहां पर देखे, यहां पर हम name दे देंगे, जैसी कि हमने दिया था ng rock पर king rdp, तो simple हम वही name दे देते हैं, आप कुछ भी दे सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि यहां पर वही name देना है, तो यह host और port, कहां पर मिलेगा, तो वही cell में मिलेगा, यह देखिए, हमारा यह है, इसको हम select करेंगे, and इसको हम copy कर लेंगे, ठीक है, यहां पर copy नहीं है, तो चलिए हमें Ctrl-C करना होगा, select करके Ctrl-C, याद रखिएगा, copy हो चुका है, अभी यह देख रहे हैं, यह second, यह second किसलिए हैं, चलिए बाद में बताते हैं, अभी यहां पर देखिए, यह इतना हम cut करेंगे, and यहां पर paste कर देंगे, ठीक है, यह हमारा port था ना, इसी में था, तो इस port को add करने के बाद, यहां पर कुछ भी छेचार नहीं करने हैं, simple सा add कर देना है, add करने के बाद, अभी यह हमारे सामने इस तरीके से सो होगा, उसके बाद, उसके बाद यह देखिए, हमारे सामने जो यह second play हो रहे हैं, यह ह आप इनको डिवाइट करेंगे 60 से तो आपको आपका हावर मिल जाएगा यानि कि ये कुल मिलाकर टॉयल हावर तक बर्क करती है तो आप जो मर्जी वो इस आडीपी से करा सकते हैं कर सकते हैं तो चलिए हम कनेक्ट करते हैं और देख लेते हैं इस आडीपी को क्या क्या है चलिए इसको इगनॉर करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे यहां पर देखिए अभी यहां पर हमें यूजर और पासवर्ड देना है तो देखिए यहां पर यूजर नेम है और पासवर्ड वी है तो चलिए यहां पे हम डाल लेंगे user ठीक है यहां पे नाम नहीं हो और password 123456 है तो simple डाल के connect कर देना है and yes ठीक है तिक करके yes कर देंगे ठीक है अभी यहां पे देखिए ओके इसको भी don't allow करना था अभी हम next time कर देंगे जब हम दुबारा से इसको create करेंगे ओके अभी हम display पर आएंगे and यहां पे screen का size को develop करेंगे चलिए देख लेते हैं नए अभी और करेंगे चलिए यह वाला ले लेते हैं and apply कर देंगे ओके अभी हमारी screen काफी अच्छी दिखने लगी है तो चलिए यहां पे हम internet explore को open करेंगे and यहां पे हम इस RDP की speed को test करेंगे तो चलिए speed लिखते हैं test के लिए and enter कर देंगे यह सबसे पहले ही आ चुका है option इसी पे हम click करेंगे and यहां पे आप इस RDP की speed देख सकते हैं 200 प्लस है तो काफी अच्छी है यह RDP और ऐसा नहीं के 200 प्लस ही रहेगी यह बन GPPS की भी speed provide करती है ठीक है और यह हमेशा change होती रहती है अभी कुछ यह दिखा रहा है साइद इसके दो घंटे बाद यहां पे 700 दिखाए uploading downloading speed तो यहां पे change होती रहती है so guys यहां पे आपको यह समझना कि यह RDP slow है ठीक है न अभी यहां पे यह देखते हैं यह कहां की RDP है what is my IP address अभी देखिए so guys यहां पे यह RDP हमारी Singapore की है ठीक है न तो काफी सही है एंड यहां से आप अपना CPM wash time increase कर सकते हो यह आपको toil hour के लिए मिल रही है तो आप समझे के आप 12 गंटे के लिए कुछ भी करके छोड़ सकते हैं और यहां पे इसका percentage भी देख सकते हैं 90 पिलस है एंड आपको अगर ऐसी ही नॉलिवल वीडियो चाहिए तो इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ठैंक्स फॉर वाचिंग एंड कमेंट में जरूर वतना अपनी राये एंड अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को लाइक एंड कमेंट में आप अपनी प्रॉब्लम्स को सेर करें ठैंक्यू